राधे राधे फ्रेंड्स, जय श्री कृष्णा। स्वागत है आप सभी का मेरे चैनल में। आज मैं बना रही हूँ Janmashtami के लिए धनिया की पंजीरी। इसे बनाना बहुत ही आसान है। तो देखिए मैंने यहाँ पे क्या क्या लिया है पंजीरी बनाने के लिए। तो मैंने लिया है धनिया पाउडर, जिसे मैंने पीस लिया है, और ये है साबुत धनिया, घी, पिसी हुई चीनी और थोड़े से ड्राई फ्रूट्स लिए हैं। अब हम गैस पर फ्राई पैन रख देंगे और इसमें घी डाल देंगे। आप अपनी पसंद के अनुसार कम या ज़्यादा घी कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पे पिसी हुई धनिया को भून लूँगी। आप साबुत धनिया को भी बिना घी के भूनकर पंजीरी बना सकते हैं। अब अब हम इसे मीडियम आंच पर दो तीन मिनट के लिए भूनेंगे। इसके बाद लो पर चार पाँच मिनट तक भून लेंगे। जब इसमें से बहुत अच्छी खुशबू आने लगे तो समझ लीजिए कि हमारी पंजीरी बनके तैयार हो गई है। अब हम इसे दूसरे बर्तन में रख लेंगे और वापस फ्राई पैन को गैस पर रख देंगे। अब हम इसमें दो चम्मच घी डाल देंगे और हमने जो ड्राई फ्रूट लिया है उसको दो मिनट तक हल्की आंच पर भून लेंगे। हमारा ड्राई फ्रूट भून चुका है। अब हम इसमें भुना हुआ धनिया पाउडर डाल देंगे और गैस बंद कर देंगे। अब हम इसमें पीसी हुई चीनी मिला देंगे और अच्छे से मिला देंगे। एक बात का ध्यान रखें, पंजीरी में हमेशा पिसी हुई चीनी ही डालें, क्योंकि साबुत चीनी पंजीरी में बिल्कुल भी अच्छी नहीं लगती। ये बहुत ही स्वादिष्ट होती है और इसे बनाना बहुत ही आसान होता है। तो देखिए हमारी पंजीरी बनके तैयार हो गई है। आपको ये वीडियो कैसी लगी ज़रूर बताइएगा। अगर वीडियो आपको अच्छा लगे तो लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you. Radhe Radhe, जय श्री कृष्णा।